हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जा रही है। ये हमारे आज की डेट की राजस्थान हाई कोर्ट के छात्र जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए थर्ड डिक्टेशन है। सभी करने के लिए तैयार रहें, रेडी। लेकिन इस तरह के कदम के बाद देश में निजता के अधिकार को लेकर हो रही बरसों पुरानी बहस में एक और नया अध्याय जुड़ गया है। ब्रह्म वास्तव में 24 अगस्त 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि निजता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत दिए गए जीने के अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का हिस्सा है। ब्रह्म तब नौ सदस्यीय संविधान पीठ ने सुप्रीम कोर्ट के उन दो पुराने फैसलों को भी खारिज कर दिया था, जिनमें निजता को मौलिक अधिकार नहीं माना गया था। ब्रह्म गौरतलब है कि उन्नीस सौ चौवन में एमपी शर्मा तथा उन्नीस सौ बासठ में खड़क सिंह केस में क्रमशः आठ और छह जजों की बेंच द्वारा दिए गए फैसले के तहत निजता के अधिकार के संवैधानिक अस्तित्व को स्वीकार नहीं किया गया था। पैरा। अगर भारतीय संविधान की बात करें तो उसमें निजता का अधिकार का स्पष्ट लिखित उल्लेख नहीं है, लेकिन भारतीय समाज में बरसों से इसे नैसर्गिक अधिकार माना जाता रहा है। ब्रह्म सर्वप्रथम अठारह में प्रस्तुत किए गए भारतीय संविधान बिल में निजता के अधिकार की पुरजोर वकालत की गई थी। ब्रह्म उस बिल में कहा गया था कि हर व्यक्ति का घर उसकी शरण स्थली होता है और सरकार बिना किसी ठोस कारण और कानूनी अनुमति के उसमें घुस नहीं सकती। ब्रह्म। मार्च उन्नीस में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भी इसका समर्थन करते हुए कहा था कि लोगों को निजता का अधिकार है। ब्रह्म। हालाँकि बाद में संविधान बनने के दौरान नागरिकों की निजता के संबंध में लिखित उल्लेख नहीं किया गया। ब्रह्म, लिहाजा आज़ादी के बाद से ही देश में निजता के अधिकार को परिभाषित करने की मांग होती रही। ब्रह्म, फलस्वरूप 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने निजता को मौलिक अधिकार घोषित तो कर दिया, लेकिन सरकार के पास कोई ठोस डाटा संरक्षण नीति न होने की वजह से इस तकनीकी युग में गाहे बगाहे निजता की सुरक्षा को लेकर चर्चाएँ होती रहती हैं। ब्रह्म। दरअसल निजता हर मानवी मानव जीवन का अभिन्न अंग है। ब्रह्म। उसके बिना अन्य मौलिक अधिकारों की कोई प्रासंगिकता ही नहीं है। ब्रह्म। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसे कई अवसर आते हैं जहाँ हमें निजता चाहिए होती है। ब्रह्म। हम किसी को चिट्ठी लिखते हैं तो नहीं चाहते कि कोई दूसरा उसे पढ़े। ब्रह्म। हम अपने बैंक, फेसबुक, ईमेल अकाउंट की निजी जानकारी किसी से साझा नहीं करते हैं, क्योंकि इससे हमारी गोपनीयता खत्म होती है। ब्रह्म। ज़ाहिर है निजता को मौलिक अधिकार से अलग नहीं किया जा सकता। ब्रह्म। इसे अलग करने का अर्थ किसी शरीर से आत्मा को अलग करने की तरह होगा। ब्रह्म। निजता का प्राकृतिक अधिकार नागरिकों की गोपनीयता सुनिश्चित एवं सुरक्षित करती है। ब्रह्म।
बिना निजता के जीवन का आनंद भी नहीं लिया जा सकता। विराम। भारतीय संविधान की तरह अमेरिकी संविधान में भी निजता का अधिकार का इस समय फ्रांस में बनाया जा रहा एक नया कानून सभी जगह चर्चा का कारण बना हुआ है। यह हमारी डिक्टेशन समाप्त हो चुकी है। जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं।